मेरी आवाज़ मिल रही होगी। और एक्चुअली आज जो क्लास 11:30 पे होती है वो मैं ले नहीं पा रहा था क्योंकि कुछ ज़रूरी काम था, तो अभी क्लास लूँगा, है ना। ज़्यादा टाइम नहीं है मेरे पास, बट मैंने सोचा कि मैं थोड़ा सा कुछ आपको सिखा दूँ, ठीक है। तो टाइम मिल गया तो मैंने कहा थोड़ा सा कुछ अच्छी चीज़ आपको सिखा दूँ। तो देखिए आज क्या करेंगे, आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं सिखाने जा रहा हूँ, और ये कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस पर कई बार क्वेश्चंस आते हैं और आपको नहीं पता होता है कि वो क्वेश्चन कैसे करेंगे। क्लियर और not, getting my point और नॉट? ओके। नवीन लोचब कह रहे हैं कि कल वाले जो क्वेश्चंस थे वो CI पे थे, अगर हम CI से करें तो नेचुरल नंबर होंगे। देखिए ऐसा होता है कि अगर कुछ भी नहीं दिया होगा क्वेश्चन में तो आपको उसको SI मान के चलना है, ये ध्यान रखिएगा। बाय डिफॉल्ट कन्वेंशन क्या है कि अगर नथिंग इज गिवन, हम एजम्पशन अपने हिसाब से अगर कुछ लेंगे तो सिंपल इंटरेस्ट का ही लेंगे, ठीक है। सो आप ज़्यादा टेंशन मत लो, वो डेटा के हिसाब से हम सॉल्यूशन नहीं कर सकते हैं, हम सॉल्यूशन करेंगे जो क्वेश्चन में दिया होगा उसके हिसाब से, ठीक है। मे बी जिसने वो क्वेश्चन बनाया हो उसने सोच के CI का ही बना दिया हो, बट लॉजिक हमारा क्या कहता है कि कुछ नहीं दिया है तो हम क्या मान के चलेंगे भाई, हम SI मान के चलेंगे या CI मान के चलेंगे, SI मानेंगे, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा इसको, है ना। एनीवेज देखिए, जब मैं जिस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, मैं एक सवाल आपको दे रहा हूं कि कोई भी सर्टेन सम है, जैसे मैंने आपसे लिखा कि एक सर्टेन सम है और वो सर्टेन सम हमें दिया नहीं गया है, लेकिन वहां पर क्वेश्चन कई बार ऐसे बोल देगा कि इसमें कंपाउंड इंटरेस्ट जो है आपका वो टू इयर्स का प्रोवाइड कर देगा। लेट्स से उसने बोल दिया कि ये आपका है 272, ये डेटा भी आपको याद आएगा, जिन लोगों ने भी क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे उनको ये सवाल तो जरूर मिलता है। और कंपाउंड इंटरेस्ट जो थ्री ईयर का है वो 434 है, और आपसे पूछता है कि रेट परसेंटेज क्या है, रेट परसेंटेज क्या है अगर आपसे ये पूछा जाए, हाँ जी, तो ये कैसे आप सॉल्व करोगे। तो देखिए मैं आपके सामने एक ऑप्शंस दे रहा हूं कुछ, मैंने लिखा टेन परसेंट, बी ऑप्शन लिखा आपके सामने twelve point five percent, C option आपके सामने मैंने लिखा फिफ्टीन परसेंट और डी ऑप्शन आपके सामने लिखा सिक्सटीन टू बाई थ्री परसेंट। हाँ जी, ये क्वेश्चन आप जल्दी से सॉल्व करिए। ऐसा क्वेश्चन आपने ज़रूर देखा होगा अपनी तैयारी में, ऐसे क्वेश्चन जो है you can find it out, right. देखिए नवीन कह रहे हैं how price of the bike come in decimal. मैंने नवीन आपको कल क्या बोला था, मैंने बोला था कि आप अभी लॉजिक समझिए, आप आंसर्स देखिए। प्रॉब्लम क्या है, आपका कॉन्सेप्ट इतना कमजोर है, इतना हिला हुआ है कि आपकी वैल्यू अगर डेसिमल में आ रही है तो आप कह रहे हो नहीं नहीं कॉन्सेप्ट ही बदल दो। हाँ जी, ये कहाँ का न्याय है, जरा बताएंगे आप कि आप डेटा पे इतना रिलाई कर रहे हो कि नहीं नहीं ये तो सीआई वाला है। I am becoming harsh but understand why I am becoming harsh. Clear? क्योंकि आप कह रहे हो कि डेटा को करेक्ट करने के लिए उसको सीआई से सॉल्व करेंगे, इससे बड़ा अन्याय आप अपने साथ कुछ नहीं कर सकते हो, तो ऐसा मत करो, ठीक है। डेटा भाड़ में जाए, ठीक है, हमारा लॉजिक हमारी जगह सही है, डेटा डेसिमल में आए चाहे इंटीजर में आए, हमें उससे फर्क नहीं पड़ता। मैंने कल यही बोला था कि आप क्वेश्चन देखो और उसके हिसाब से एक्सप्रेशन लिखो बस, ठीक है। क्लियर है कि नहीं है जी? पढ़ो, सवाल करो। ये सवाल देखा आपने, ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलते हैं। सर्टेन सम है, नहीं पता, सीआई फॉर टू इयर्स आपको दिया हुआ है और सीआई फॉर आपको थ्री इयर्स दिया हुआ है, रेट परसेंट आपसे पूछा जा रहा है। इस तरह के सवाल आपको बहुत टाइम ले जाते हैं, राइट। अगर ये क्वेश्चन आता है, और ये बहुत ही स्टैंडर्ड फॉर्मेट है सवाल का, स्टैंडर्ड फॉर्मेट ऐसे ही सवाल आता है कि CI for two years, CI for three years, तो इनको कैसे सॉल्व करें। अब जो मैं इसके पीछे की पूरी कहानी आपको आज बताऊंगा, इसके बाद ये सवाल आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए कहानी मेरी ये है कि मैं आपसे अब कुछ पूछने जा रहा हूं, ध्यान से रखना, और आप ये समझ जाओगे कि इन क्वेश्चन को कैसे करना है, और आप ये भी जान जाओगे कि ये क्वेश्चन बनते कैसे हैं, how these questions are framed. अगर वो अंडरस्टैंड करके तो आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। मैं यहां पर वापस दोबारा आऊंगा। मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछ रहा हूं कि अगर मैंने रेट को यहां लिखा और मैंने यहां पर लिखा कि CI फॉर टू इयर्स के बजाय मैं यहां CI for two cycles use कर रहा हूं, और ये रेट मेरा पर साइकिल है, और यहां पर मैं आपसे लिख रहा हूं कि सीआई फॉर थ्री साइकिल्स, ध्यान देना ऐसे ही। मेरा एक छोटा सा प्रश्न है कि अगर मैंने रेट को टेन परसेंट लिया तो क्या CI for two years percentage पे ट्वेंटी वन परसेंट होगा या नहीं होगा? यस, से यस। क्या ये ट्वेंटी वन परसेंट होगा या नहीं होगा? यस। और ये वैल्यू आपकी थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट होगी या नहीं होगी? यस। यहां जो परसेंटेज है उसका बेस क्या है? उस परसेंटेज का बेस क्या है? उस परसेंटेज का बेस है प्रिंसिपल। यानी अगर रेट टेन परसेंट है, प्रिंसिपल को अगर हम थोड़ी देर के लिए भूल जाएं और हम परसेंटेज टर्म में बात करें तो इक्कीस परसेंट हमेशा आपका सीआई होगा टू साइकिल्स का, और थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट आपका एसआई होगा। अब मैं आपसे ये बात बोल रहा हूं कि अगर प्रिंसिपल बदलेगा, अगर प्रिंसिपल आप बार बार चेंज करोगे तो क्या क्या बदलेगा? सीआई की वैल्यूज बदल जाएंगी। मे बी आपने कहा कि मेरा प्रिंसिपल अगर हंड्रेड है तो यहां पर सीआई कितना हो जाएगा? इक्कीस। ये सीआई कितना हो जाएगा? थर्टी थ्री पॉइंट वन। ठीक है, आपने कहा नहीं नहीं ये वैल्यू मैं लूंगा दो सौ, अगर आपने इसको दो सौ लिया प्रिंसिपल को तो ये बयालीस हो जाएगा और ये आपका छाछठ दशमलव दो हो जाएगा। समझना बात को। मैंने कहा नहीं नहीं ये वैल्यू तीन सौ लो, तो आपने कहा ठीक है ये मेरा सीआई दो साल का कितना हो जाएगा? तिरसठ, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी? ये हो जाएगी नाइनटी नाइन पॉइंट थ्री।
होगी या नहीं होगी, राइट। तो ये जो वैल्यू आपकी है वो कितनी है आपकी 21 टाइम्स 2, यहां पर ये वैल्यू आपकी कितनी है 33.1 पॉइंट इंटू 2, प्रिंसिपल बदला है ना तो ये वैल्यूज आपकी मल्टीप्लाई होती गई। यहां पर ये वैल्यू है 21 टाइम्स 3, यहां पर ये वैल्यू कितनी है 33.1 टाइम्स 3। मेरा अब एक छोटा सा क्वेश्चन आपसे है, छोटा सा क्वेश्चन आपसे ये है कि यहां पर अगर मैं कहूं कि ये percentage change CI for 2 cycle और CI फॉर 3 साइकिल, ये परसेंटेज चेंज अगर x परसेंटेज है तो क्या यहां परसेंटेज चेंज भी x परसेंट होगा या नहीं होगा? क्या यहां परसेंटेज चेंज x परसेंट होगा या नहीं होगा? मैं आपको कुछ ऐसा दिखाने की कोशिश कर रहा हूं जो किताबों में नहीं दिया है और जो बाकी चैनलों पर नहीं पढ़ाया जाता है। वो आगे पढ़ाएंगे, वो भी पढ़ेंगे, आपको भी पढ़ाएंगे, ठीक है। ये समझ में आया सबको मेरी बात? मैंने क्या लिखा है यहां पर? मैंने आपको ये लिख के दिखाया कि ऑल्दो क्वेश्चंस जब बदलेंगे तो क्वेश्चंस में क्या होगा कि वो जो डेटा देगा वो डिफरेंट डिफरेंट होगा। कभी कहेगा 21 है और ये 33.1 है, कभी कहेगा ये 42 है और ये 66.2 है, कभी कहेगा ये 63 है और ये 99.3 है। मैं क्या कह रहा हूं कि अगर रेट 10% है, प्रिंसिपल आप कुछ भी ले लो, तो CI फॉर 2 इयर्स और CI फॉर 3 इयर्स में जो परसेंटेज चेंज होगा वो सेम होगा या नहीं होगा? क्या वो बदल जाएगा? बिल्कुल नहीं बदलेगा। यानी अगर मैं इनके बीच का परसेंटेज चेंज निकाल के देखूं और मुझे अगर वो पहले से आइडिया हो कि ये परसेंटेज चेंज कब आता है जब रेट 10% होता है, तो क्या मैं आंसर्स को डायरेक्टली मार्क कर पाऊंगा? यस। अगर मैं आपको अभी ये बता दूं, क्योंकि आपको पता लग गया कि ये परसेंटेज चेंज डिपेंडेंट नहीं है कि प्रिंसिपल क्या है, ये परसेंटेज चेंज सिर्फ डिपेंडेंट है कि रेट क्या है, क्योंकि 10 की वजह से 21 आया, 10 की वजह से 33.1 आया, तो जो चेंज यहां पर है परसेंटेज में एक्स परसेंट, वही चेंज हर जगह होगा। आपके प्रिंसिपल बदलने से इनके बीच का परसेंटेज चेंज नहीं चेंज होगा, ये उतना ही रहेगा। वंस यू नो दिस, अब मैं इसी ज्ञान का इस्तेमाल करके आपको कुछ रिलेशन देने वाला हूं, वो रिलेशन आपके बहुत काम आएगा। It will actually go and tell you, you know, जो आपको ये तरीका अभी आपको मिलने वाला है, ये आपको यही बताएगा अभी कि कैसे आप एक बीकन की तरह उसको यूज करके आप आइडिया लगा सकते हो कि आपका आंसर क्या होगा। मैं उसका ट्रेडिशनल तरीका भी बताऊंगा बाद में, अभी मैं आपको चाहता हूं कि आप बस ये लॉजिक समझो। ये अगर आपको क्लियर हुआ तो मैं आपको कुछ बताने वाला हूं, वो आपके बहुत काम आने वाला है, ठीक है। तो अब आपको ऐसा लग रहा है कि हर परसेंटेज के करस्पॉन्डिंग CI फॉर 2 साइकिल और CI फॉर 3 साइकिल्स में जो परसेंटेज चेंज है ये देखना चाहिए हमें, एटलीस्ट स्टैंडर्ड परसेंटेज वैल्यूज का हमें देखना चाहिए, उससे हमें कुछ ना कुछ फायदा मिलने वाला है। Yes, so let's see that out, let's see that out, ठीक है। तो अब देखिए मैं क्या करूंगा, आपसे 5% से आपकी चीजें मैं स्टार्ट कराऊंगा कि मैं 5% पे बात करूंगा, मैं 10 पे बात करूंगा, मैं 15, 20, 25, 30 इन सब पे बात करूंगा। तो एक एक करके शुरुआत करते हैं, राइट।
ऑलराइट, तो देखिए मैंने फिर से यहां पर लिखा है आपसे कि ये है मेरा रेट, ये है मेरा CI for two cycle, two cycle मैं लिख रहा हूं यहां पर CI for two cycles और CI for three cycles. C का मतलब साइकिल है, ठीक है। और यहां पर मैं लिख रहा हूं कि CI for two cycle से लेके CI for three cycle के बीच का जो परसेंटेज चेंज है वो मैं लिखना चाहता हूं, ठीक है। क्लियर और not? This percentage change I want to write, है ना। अब देखो अगर आपने आर की वैल्यू ले ली 5, अगर आपने आर की वैल्यू 5 ले ली तो ये आप लिख देना 10.25, 15.7625, वो आप लिख लोगे परसेंटेज के टर्म में। ये जो वैल्यू आएगी अगर आप इसका परसेंटेज चेंज कभी भी कैलकुलेट करोगे तो ये आपकी आती है 53.78% अप्रॉक्स। आपको बस ये वैल्यू मैं चाहता हूं कि ध्यान रखो, नॉट 53.78, एटलीस्ट 53.7 तक आपको ध्यान होना चाहिए। क्लियर? अगर ये वैल्यू आपके दिमाग में है 53.7, मेरा टास्क ऑलमोस्ट खत्म हो जाता है, क्योंकि अब मैं आपको एक रिलेशनशिप लगभग बताऊंगा जो कि मेरा ऑब्जर्वेशन है कि अगर ये 5 के बजाय 10 होगी, क्लियर और नॉट, अगर ये 5 के बजाय ये वैल्यू 10 होती है, मतलब रेट में अगर 5 का चेंज आता है तो यहां पर ये वैल्यू लगभग 4 के आसपास चेंज होती है, अप्रॉक्स 57.6% आता है। यहां से आपको एक पैटर्न मिलना शुरू होगा कि लगभग यहां पर जो चेंज है आपका वो कुछ इस तरीके का चलता है कि एक नंबर याद करना है 53.7, 5 के करस्पॉन्डिंग ये होता है, देन 57.6। अगर यहां आप 15 लेते हो तो ये वैल्यू आपकी 57.5 के आसपास आती है, सॉरी 4 जोड़ना है इधर लगभग, तो ये आपकी वैल्यू 61.5 आती है। मेरा टारगेट ये है कि आप लगभग इतना याद रखो कि 4 4 का चेंज आता जाएगा, 4 4 का चेंज आता जाएगा। जिनको याद नहीं होता उनकी मैं कोई मदद नहीं कर सकता हूं, मैं आपको कुछ सिखाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आप कुछ करना ही नहीं चाहते हो जीवन में तो मैं आपके साथ कुछ भी नहीं कर सकता हूं। I am trying to tell you something different जो शायद आपको चीजें लोग नहीं सिखाएंगे, ठीक है। फिर मैं कहूंगा यही वैल्यू अगर आप 25 से ट्राई करोगे तो एक पैटर्न आपको मिला कि नहीं मिला, ये अप्रॉक्स 69.4 होता है, ठीक है। एक याद रखो, बाकी सारी चीजें आप लिख पाओगे। अगर मैं कहूंगा कि ये वैल्यू आपकी 29 हो गई, तो ट्वेंटी, सॉरी 30 हो गई, इधर इधर 5 का चेंज है, उधर अप्रॉक्स 4 का चेंज है, आप ऐसे लिख देना कि ये वैल्यू आपकी 73.34 व्हाटएवर 4 लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। लगभग मैं चाहता हूं कि ये सिर्फ आपके लिए एक बीकन का काम करे, ठीक है, नथिंग मोर देन दैट। अब अगर इसमें आप 5 और ऐड करोगे, 5 और ऐड करोगे, अप्रॉक्सीमेटली 4 4 उधर बढ़ा देना। तो what is important is that you know this value, this is very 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 important, this value is very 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 important. अगर आपको ये वैल्यू पता है देन आपको पता है कि यहां 5 5 बढ़ाते जाओगे और वहां पर आप क्या करोगे, लगभग 4 4 बढ़ाते जाओगे। इतना चीज आपको ध्यान रखना चाहिए, अप्रॉक्स अप्रॉक्सीमेटली 4 4 4 आपका बढ़ेगा, ठीक है। That is what you need to know. क्या सभी को ये बात समझ में आ गई है ना? देखिए ये शॉर्टकट नहीं है अभिषेक बाबू, ये अंडरस्टैंडिंग है और इसका फायदा अभी तुमको नजर आएगा।
देखिए क्लास में बैठ के ओवर स्मार्ट मत बनिए, वरना मैं आपको क्या करूंगा ना, मैं लोगों की तरह पढ़ाना शुरू कर दूंगा, ठीक है, फिर आपको बहुत मजा आएगा, है ना। सो बेहतर है अगर ये क्लासेस आपको समझ में नहीं आती इनको अवॉइड करिए, क्योंकि मैं पढ़ाऊंगा तो ऐसे ही। I just want to raise your thinking and you don't want it. मतलब क्या है कि हम दोनों एक दूसरे से कंपैटिबल नहीं है। जैसे दो लोग कंपैटिबल नहीं होते तो उनकी शादियां नहीं चलती, आपको पता है। तो ऐसे अगर हम लोग कंपैटिबल नहीं है तो आपको कोई फायदा नहीं होगा मुझसे, है ना। Avoid these classes. Clear और not? Is it clear what I am doing? कि ये जो परसेंटेज चेंज है वो CI फॉर 2 इयर्स या CI for 2 cycle to CI for 3 cycle का चेंज है। ये जिनको समझ में आ गया है ये टेबल, उन्हें इसको रटना नहीं पड़ेगा, right? They know what I am talking about. अब देखो मैं उसी क्वेश्चन पे वापस जा रहा हूं जो क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, ठीक है। I am going back to that particular question again, right? कहां गया वो सवाल? ये सवाल था कि मैंने उसको हटा दिया। एक मिनट रुकिए। जो पहला क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिखा था, दिस वाज द क्वेश्चन, ये सवाल था, ठीक है। और जी this was the question, right? And you wanted to find out what is the rate percent. और ये सवाल का डेटा मैंने नहीं बनाया, ऐसे सवाल विद सिमिलर ऑप्शंस एग्जाम में आए हुए हैं, that's what I am saying. अब देखो यहां पर अगर आपको ये आइडिया है कि ये नंबर कुछ भी हो, मुझे फोकस करना है इसके परसेंटेज चेंज में। I have to just see कि इसका परसेंटेज चेंज कहां लाई करता है। I can get a fair idea what can be the answer. Alright, 272 से लेके और 434 तक आपको जाना है, आपको पता करना है कि परसेंटेज चेंज कितना होगा। एक बात आप मुझे बताओ, इस पर्टिकुलर नंबर को बहुत ध्यान से देखना, और आप कहोगे कि इस नंबर का 50% कितना होगा, तो आप कहोगे इस नंबर का 56, 50% होगा कितना, 136। अब अगर इसको आप 136 से बढ़ा रहे हो, जरा आप मुझे बताओ ये वैल्यू कितनी होगी, क्या ये वैल्यू 408 हो गई, हो गई या नहीं हो गई? यस, यानी 50% इंक्रीज करने पे तो 408 होगी, लेकिन मुझे यहां पर अभी 26 का चेंज और चाहिए। अगर मुझे 26 का चेंज और चाहिए, आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि आप बताओ ये चेंज कितना है, रफली देखना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, है ना। 434 जो था आपका, ध्यान से देखना, CI फॉर 3 इयर्स है और ये आपका CI फॉर 2 इयर्स है। मैं कह रहा हूं अगर आपने इसको 50% से बढ़ाया तो 136 और बढ़ाया, 408 पे पहुंचे, 26 और चाहिए। 26 अगर और चाहिए तो एक चीज मैं आपसे सिंपली पूछ रहा हूं कि ये 50 है और ये जो वैल्यू आपको दिख रही है 26, आपको ये पता चल गया क्विकली कि ये नंबर 10% से थोड़ा सा कम है। 10% से अगर थोड़ा सा कम है तो जो आपको बैरियर मालूम है 53.7, साथ ही साथ आपको एक पता है कि ये नंबर जो होता है यहां पर, ये होता है आपका 57.7, चार और जोड़ना है, 57.6 आता है रफली, सो 57 पॉइंट आपका हो गया 6 और ये वैल्यू आपकी हो गई इकसठ दशमलव पांच लगभग। ये नंबर कहां लाई करेगा आप बताओ, ये जो डिफरेंस है वो कहां लाई करेगा, यहां लाई करेगा या नहीं करेगा, लगभग बीच में। ये वैल्यू अगर आपकी 5 है, ये वैल्यू आपकी 10 है, ये वैल्यू आपकी 15 होगी या नहीं होगी। तो ये जो वैल्यू आपकी है ये बीच में अगर इसके लाई कर रही है ना, ये 57.6 है ना ही ये 61.5 है, ये बीच में है, ये ऑलमोस्ट 10% से थोड़ा सा कम है, मे बी 59 पॉइंट समथिंग है। 59 पॉइंट समथिंग का मतलब क्या होगा, इन दोनों के बीच में, तो रेट परसेंटेज क्या होगा इन दोनों के बीच में, तो आंसर कितना होगा बी। हाँ जी, ये आंसर कितना होगा, बी ऑप्शन होगा, दैट इज 12.5%। देखिए मैं आपको फिर से बार बार एक चीज बोल रहा हूं कि this is a pure observation, this is not a shortcut, this is a known data. हमें पता है कि ये जो परसेंटेज चेंज है ये कांस्टेंट रहेगा। एग्जाम में कुछ ऐसे डेटा होते हैं, अगर आप उनको अंडरस्टैंड कर लेते हो तो आप उस डेटा को डायरेक्टली यूज कर सकते हो। जैसे आप 10 और 10 को 21% जानते हो कि सक्सेसिवली होता है, क्या ये वैल्यू आपके दिमाग में नहीं होती है? क्या एग्जाम में आप इसको यूज करने से मना कर देते हो? आप कहते हो नहीं नहीं ये तो शॉर्टकट है। नहीं, 21% 10 और 10 का रिजल्टेंट होता है, याद रखना है। 33.1% तीन दिन का, तीन बार का होता है, याद रखना है। उसी तरह से ये एक बीकन है जो किसी किताब में नहीं दिया हुआ है, नहीं किसी ने पढ़ाया होगा। ठीक है, मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं because this is important, that's why I am telling you. 5 के करस्पॉन्डिंग 53.7%, 10 के करस्पॉन्डिंग 57.6%, 15 के corresponding 61.5%, right. Again I am saying this is not a foolproof method because हो सकता है दो ऑप्शन ऐसे आ जाएं 12.5, 12.8, alright, then you won't be able to decide for sure. But मैं बता रहा हूं कि इस कॉन्सेप्ट पे जो मैंने 99% क्वेश्चंस देखे हैं, आई एम सेइंग 99, एक्चुअली मैंने 100% ऐसे क्वेश्चन देखे हैं जो सब इसी से हो गए, ठीक है, विद दिस ऑब्जर्वेशन, क्योंकि एग्जामिनर को शायद नहीं पता है कैसा ऑब्जर्वेशन हम लोग यूज करेंगे। Alright, they make a data, we know this observation, we use it to get the answer, right. क्या सभी को क्लियर हुआ ये बात? मैं फिर से एक बार ये समझा दूंगा कि ये कहां से आया है ये लॉजिक और मैंने क्या किया, क्योंकि कई लोगों को यही चीज समझ में नहीं आई है, है ना। तो टेबल आप ध्यान रखना, टेबल बहुत काम का है। मैं आपको ये बता रहा हूं कि मैंने आपको क्या बताया है, जस्ट ए मिनट प्लीज। देखिए मैं फिर से एक बार क्विकली रिवाइज करता हूं। मैंने आपको ये बताया है कि जो CI फॉर 2 साइकिल होता है और जो CI फॉर 3 साइकिल होता है, इनके बीच में जो परसेंटेज चेंज होता है वो इस बात पे डिपेंडेंट नहीं होता है कि आपका प्रिंसिपल क्या है। इन वैल्यूज पे कि CI 2 साल का कितना है, CI 3 साल का कितना है, इन वैल्यूज पे वो डिपेंडेंट नहीं होता है। ये जो परसेंटेज चेंज होता है वो डिपेंडेंट होता है रेट परसेंटेज पे, क्योंकि आर अगर 10 है तो CI फॉर 2 साइकिल 21% होता है और 3 साइकिल के लिए 33.1% होता है। क्लियर और नॉट? सो जो ये परसेंटेज चेंज है ये डिपेंडेंट होता है सिंपली रेट पे।
इसी नॉलेज का मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, इसी नॉलेज का मैं इस्तेमाल करके आपको ये बता रहा हूं कि क्यों ना हम कुछ स्टैंडर्ड परसेंटेज वैल्यूज के करस्पॉन्डिंग वैल्यूज को ध्यान रखें, और वो इतनी अब्सर्ड वैल्यूज भी नहीं है, दे आर क्वाइट रिलेटेबल कि 53.7 अगर आपको पता है तो अगली वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 4 ज्यादा है, फिर 4 ज्यादा है, फिर 4 ज्यादा है, फिर 4 ज्यादा है, मतलब रेट 5-5% से बढ़ रहा है, उधर वो वैल्यू 4-4% के आसपास बढ़ रही है। तो अगर वो 4-4% के आसपास की वैल्यू बढ़ रही है उसके, उसके, अ, उधर, then it is easy for me to identify और नॉट, राइट? हम आसानी से उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्लियर और नॉट? तो मैंने क्या जो क्वेश्चन आपका था उसी क्वेश्चन को जब ये टेबल पे प्लॉट किया ऐसे, तो 5% अगर रेट है तो 3 साइकिल और 2 साइकिल का जो परसेंटेज चेंज है वो 53.78 आया। इधर 5-5% अगर आप रेट बढ़ाते हो तो उस तरह से चेंज आएगा। जो सवाल है कि CI फॉर 2 इयर्स आपका 234 है और ये वैल्यू आपका 472 है, ऐसे ही था ना कुछ? नहीं, 272 और 434 था कि ये 272 है और ये वैल्यू आपकी 434 है, ये आपको प्रोवाइडेड है, क्लियर? अब मैंने आपको यही बोला कि अगर ये क्वेश्चन आपको आया एग्जाम में और आपको इसको सॉल्व करने की आवश्यकता है, ये सीआई है, ये सीआई है, तो मैंने बोला इसका परसेंटेज चेंज देखो आप, तो ये परसेंटेज चेंज हमें अप्रॉक्सीमेटली दिख रहा है कि 60 से थोड़ा सा कम है और 60 से थोड़ा कम ये, ये वाला रेंज है, ये रेंज है बीच में, तो इसके बीच में जो ऑप्शन में एक परसेंटेज वैल्यू दी थी वो 12.5% ही थी, यानी रेट क्या हो गया आपका 12.5% हो गया। अब देखो 12.5% अगर रेट हुआ तो आपको खुद मालूम चल गया ये चीज कि अब हम इस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करने वाले हैं। ध्यान से देखना। एक बात आप बताओ कि अगर आपका 12.5% रेट है, अब इस क्वेश्चन में ऐसा भी सवाल हो सकता है कि आप बताओ कि प्रिंसिपल क्या है, ये भी पूछ सकते हैं सवाल। आपसे पूछ रहा हूं कि ये अगर सीआई है 2 साल का और ये सीआई है आपका 3 साल का, तो मेरे को एक सवाल बताओ आप लोग कि सीआई थर्ड ईयर का क्या है, सीआई थर्ड ईयर का क्या है जरा बताओगे आप? सो आप कहोगे थर्ड ईयर का सीआई इन दोनों का अंतर है, है या नहीं है? इन दोनों का अंतर है या नहीं है? क्लियर? सो आप कहोगे थर्ड ईयर का जो सीआई है वो 162 है। क्या ये सभी को क्लियर है? क्या सभी को क्लियर है? एक सौ बासठ है। तो थर्ड ईयर का सीआई अगर एक सौ बासठ है, अब आप मुझसे कुछ भी निकलवा लो, आपने कहा कि थर्ड ईयर का सीआई अगर एक सौ बासठ है तो आपको पता है कि फर्स्ट ईयर का सीआई, सेकेंड ईयर का सीआई और थर्ड ईयर का सीआई अगर मैं निकालूंगा तो सबको प्लस वन बाई एट करना पड़ेगा। अगर रेट मैंने प्लस वन बाई एट निकाल लिया तो, तो ये थर्ड ईयर का सीआई हुआ। ये कैसे आएगा? एक वैल्यू को वन बाई एट बढ़ाने से आएगा। ये वन बाई एट है आपको, ये फर्स्ट ईयर का सीआई निकलेगा। आप जरा बताओ आपकी ये वैल्यू क्या होगी, ये वैल्यू कैसे निकलेगी आपकी? सेकेंड ईयर का सीआई कितना होगा? क्या वो आपका होगा एक सौ बासठ इंटू ये नौ बटा आठ से मल्टीप्लाई करके आएगा, तो ये आठ बटा नौ करना पड़ेगा, करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा? तो ये वैल्यू आपकी हो गई एटीन टाइम्स एट। क्या ये सभी को क्लियर हो रहा है जो मैं लिख रहा हूं? किसी को कोई दिक्कत है तो बता देना। तो क्या ये वैल्यू आपकी 128 आ गई, ये हो गया सीआई फॉर सेकेंड ईयर। फिर आप कहोगे यहां पर भी नौ बटे आठ, इसका आठ बटे नौ करना पड़ेगा, करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा?
नहीं समझ में आ रहा किसी को? इज इट एनी, कोई देखिए डिफिकल्टी है तो बताओ ना, ऐसे मैं कैसे जान पाऊंगा? क्लियर? क्या ये 128 आ रहा है? नहीं, ये वैल्यू आपकी 144 है, 144, ओके, 144। और यहां पर जब आप करोगे कि 144 को फिर से 8/9 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू कितनी आएगी? Tell me what is this particular value. पहले साल का भी इंटरेस्ट निकल जाएगा। कौन सा नंबर है जो इतना बढ़ने से ये देगा आपको 128? 144 कैसे मिलेगा आपको? फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट पूछ रहा हूं आपसे, क्विकली सॉल्व करिए। मैं ये भी रूल पे भी आता हूं। एक सौ चौवालीस इंटू नौ बटे आठ जो है आपका, ये आठ बटे नौ हो जाता है ऐसे। क्लियर करोगे या नहीं करोगे? देन आपको मिलेगा तो 9 से आप डिवाइड करो, राइट? तो ये होगा आपका 16, 16 टाइम्स 8 कितना हुआ 128, यानी आपको पहले साल का इंटरेस्ट कितना मिल गया 128। तीनों इंटरेस्ट निकल गए। और जब ये वैल्यू आपकी 128 आ गई तो प्रिंसिपल कितना होगा? आप कहोगे कि पहले साल का जो इंटरेस्ट होता है वो क्या होता है? प्रिंसिपल का 1/8। तो इसको आप क्या करोगे? 8 से मल्टीप्लाई करोगे, इसको आप 8 से मल्टीप्लाई करोगे। अगर आप इसको 8 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर हो जाएगा। Clear? You will get the final answer. हाँ जी, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? Clear? 128 into eight you will get the answer. That is going to be the principal. तो देखिए क्या है, मैं फिर से एक चीज रिपीट करता हूं कि हर चीज को ना रिजेक्ट मत किया करो ऐसे ही, है ना, क्योंकि फिर मैं अपने पढ़ाने के तरीकों को सच में बदल दूंगा। क्लियर? मैं क्यों अपना गला फाड़ूं आप लोगों के लिए, है ना? क्लियर और नॉट? सो अगर आप अप्रिशिएट नहीं कर सकते हो ना तो मत करो, मुझे अप्रिशिएशन नहीं चाहिए आपका। बट इतना तो मान लो ना कि मैं अगर कुछ पढ़ा रहा हूं तो कुछ सोच समझ के पढ़ा रहा हूँ, कुछ काम का होगा तभी पढ़ाऊंगा, वरना मुझे ऐसी अनोखी चीज़ें बताने की ज़रूरत क्या है सर, जो लोग नहीं बताते हैं। अपने आप को मैं खुद ही मुश्किलों में लेके जाता हूँ, इसलिए बताता हूँ क्योंकि ये आपके लिए यूजफुल है, वरना मेरा क्या जाता है कि आपको नहीं आता है। What do I get by telling you this? कुछ मिला मुझे? नहीं, चार बातें सुनने को मिल गई बस। ठीक है, चलो बाकी आप लोग पढ़ाई अपनी करते रहो। शाम को एक सेशन है, आपके अगर क्वेश्चंस हैं कुछ भी इस साल के एग्जाम को लेके तो नवीन यादव जी आज आए हुए हैं हमारे पास, ये शाम को एक सिक्स पी एम के सेशन पे मिलेंगे आपको। और, अ, 608.6 नंबर कैसे हैं कई लोग पूछते हैं मुझसे, बता देता हूँ वो भी। नॉर्मलाइजेशन हुआ है, अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो तो इतना पता होना चाहिए कि नॉर्मलाइजेशन नाम की भी चीज़ होती है कुछ, ठीक है। 608.6 आउट ऑफ 600 के हिसाब से टिल टीयर 2 इनकी रैंक चल रही है थर्ड, ठीक है। टिल टीयर 2 इनकी रैंक 3 चल रही है अभी। अब टीयर 3 जुड़ेगा but most probably he will end up in rank 10, top 10 में रहना चाहिए इनको।
तो अभी ये 2018 का एग्ज़ाम दे के गए हैं, पहला अटेम्प्ट है इनका भी, शायद फर्स्ट अटेम्प्ट, राइट। जब इन्होंने फॉर्म भरा था तो इनकी उम्र भी 21 साल की नहीं थी, ठीक है, वेरी यंग एस्पिरेंट। सो आप इनसे पूछ सकते हो कि क्या करना चाहिए एग्ज़ाम में, क्या नहीं, है ना। और, अ, एग्ज़ाम के पहले ही will tell you what should be the strategy and all. तो जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, हमने कम्युनिटी पे एक पोस्ट करवाया है, उसमें जाके अपने क्वेश्चंस डाल दो शाम को, है ना, फिर बात करेंगे, ठीक है। 6 बजे हम मिलेंगे आपसे, है ना, ठीक है। हाँ, अभी आज सेशन में इतना ही पढ़ाऊंगा, आप लोगों ने मेरा दिमाग ही फालतू में ख़राब कर दिया, ठीक है। हाँ जी, कोई नहीं, I am sorry, मतलब कई बार ऐसा होता है ना, मैं क्या बताऊं आपको कि कुछ अच्छा सिखाने की कोशिश करता हूं तो फिर देखिए मैं भी इंसान हूं ना, कमेंट्स सामने देखते हैं कि कोई कुछ जेन्युइन क्वेरी ना पूछा, मेरी नज़र चली जाती है, बट यही देखता हूँ कि लोग ना एफर्ट को अप्रिशिएट करना नहीं जानते हैं, ठीक है। ओके, मे बी गलती मेरी है कि मैं ज़्यादा देखता हूँ कमेंट्स को, ठीक है, बट, uh, देखिए रास्ते मेरे पास भी आसान है, मैं आपको बता रहा हूँ। जो मैं ऐसा पढ़ाऊँगा कि आपको इतना मज़ा आएगा, इतना मज़ा आएगा, वाहवाही करते घूमोगे चारों तरफ। पर मैं कुछ चीज़ें इसलिए बताता हूँ जो शायद आपने नहीं देखी हो। तो जब आपने कोई चीज़ ऐसी देख रहे हो जो नहीं देखी है, आपको तो शुक्रगुजार होना चाहिए मेरा कि मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने की कोशिश कर रहा हूँ जो आपके एग्ज़ाम में बहुत काम की हो सकती हैं, ठीक है। आज मेरी क्लास थी नहीं थी, मैंने बोल दिया था कि क्लास नहीं लूँगा, उसके बाद भी मैं सेशन लेने क्यों आया, कभी सोचते हो? ठीक है, क्योंकि मैं आपके बारे में सोच रहा था कि अगर मेरे को टाइम आधे घंटे एक घंटे का भी मिल रहा है तो मैं जाके आपको पढ़ा दूँ, ठीक है, एक क्लास ले लूँ। फिर यहाँ पर आके ना, मतलब आप लोग ना दिमाग ही ख़राब कर देते हो। तो नई चीज़ें अगर नहीं सीखनी है देन बहुत सारे टीचर्स हैं आपके पास ना, वहाँ भी जाके सीखो, ठीक है। कोई नहीं, बाय बाय, फिर मिलेंगे।